लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें पद्मालयाम पद्मकराम पद्मपत्रनिवेक्षनाम वंदे पद्ममुकीम देवें पद्मनाः प्रियाम अम् नूंदा, हो पी नूंदान दो Penny लो किन ले खूजकते लो जूजय है, लो कोई एकादे ले में लीक. पर निस्टर को न है तुम है तुम से पूछ रहा हूं एक मसाफिर कहा जा रहा हूं बेलापुर काम की तलाश में नया हूं रास्ता नहीं मालूं बेलापुर का रास्ता उस तरफ है टुम से उसका हूं उसके और प्राश में जुम है अी कि अिल्का रहा हूं ुम प्रॉब का रहा हूं घुम है तोड़ प्रॉब को मालूश का रहा हूं अच्छ आइए अच्छ आइए रास्ता बेलापूर का मुझसे पूछते और चल देते हो रामनगर के तरफ ऐसा क्यों मैंने अपना इरादा बदल दिया इरादा बदल दिया और इरादा क्यों बदला है यह मैं तुमसे यहां नहीं पूछूंगा पुलिस अस्टेशन में पुलिस स्टेशन किसलिए इसलिए कि पुलिस को जिस पे शक होता है वो उसे ग्रफतार कर लेती है और मैं तुम्हें शक की बिना पे ग्रफतार करता हूं मैंने किया क्या है जो आप मुझे शक कर रहे हैं इसका जवाब मैं तुम्हें यहां नहीं पुलिस स्टेशन में मैं जीप में नहीं बैठोंगा अगर तुम जीप में नहीं बैठोंगे तो मैं तुम्हें जीप से बांध कर घंसिरता वा ले जाओगा अग्सब यह क्या है रहे यह क्यों है रामपूरी नाम तो मुझे मालूँ बैटे रामपूरी को निया अच्छी तरह जानता हूँ लेकिन यह तुम्हारे पास क्यों है मुझे शिकार का शौक है इसलिए इसे हमेशे अपने पास रखता हूँ अच्छा अच्छा आप मुसाफिर हैं रास्ता आपको मालूम नहीं है काम करने को नहीं है और उपर से शिकार का शौक हरते हैं वह जोग्राफिया बहुत अच्छा है हम खुश हुए चलो बैटर जी में चला प्याने लेश्ट के अब आप श्यां में जर्द से लिए अब अब गुपरेंगर रिया इंपने फीर बनीग फ़दर गुट मॉर्निंग सार गुट मॉर्निंग को नहीं मुल्दिम लगता है हां काता है शिकारी है रामपूरी चाकूल यह गुमता है रामपूरी चापू से शिकार करेगा हाथ ही मारेगा या शेर है चलो दर कड़ाओ जा मुझे लगता है कि बंसी लाल के केस में जो आदमी फरार हो गया था कहीं यही तो नहीं वो शकल देखिए बदमाशकी कितना भोला लगता है लगता है कि मां की गोच से अभी अभी उतकर आया है भोला है या मुझेरिम इस बात का पता लगाओ विजय यस से ले चलो से चलो मैं अज़ आया है चलो कि नाम के है नाम किया या तरह मैं तुछ से पूछ रहा हूं नाम किया तरह अभी गुन्भा है क्या बंतर क्यों नहीं जिदद जहर भरा हुआ है कमीनिवूट अभी निकलता हूँ अब हाद छोड़ हाँ छोड़ बना हड़ी पसले तो डालूँगा छोड़ तो तू हनुमान का भगत है अभी मैं तेरी भगती निकालता हूं मैं तुझसे एक बार फिर पूछता हूं तेरा क्या नाम है अच्छी बात है इसकी उंग्लियों के निशान लो हाँ तागत पर रख जिद्धी सीधी तेरा रख नहीं उंग्लिया तोड़ता निशान लेने पड़ेंगे अरह भाई क्या हुआ दिमाग इसका अब तक ठेकाने पर नहीं आया नो सर ना मुख खुरवा है ना उंग्लियों के निशान लेने तेरा है पाप की कडाई का पका हुआ पुराना मुझरिम है यह जब तु बेलापूर का पता पूछकर राम नगर की तरफ चल पड़ा था उसे वक्त तेरे कद्मों ने तेरी गुनागारी का सुबूत दे दिया था हर घड़ी रंग बदलने वाले को गिर्गिट और हर मिनत इरादा बदलने वाले को गुनागार कहते हैं कौन है तू चाकुल यह क्यों गुम रहा था किसके जिन्दगे के तलाश है तुझे जब तक तेरा मूँ बंद रहेगा तो इस हवालात में बंद रहेगा पुलिस से जबरदस्ती के दुश्मनी मोल मत लो बता तू बंसिला के खुन करना चाहता था अब है बोल झागवा दूश के टुश्मनी तेख है मेरे सब्र और श़ाफट का और जादे इमतहान बतलू समझ खाए आखरी बार ऊच रहा हम तेल में प्रूट, वो थे लुट आ आए आए? वातू? अब रख दो अम्यात आए लुट, पोल. क्या? जब आए आए, मैं वाँ. गब ब्लेश सो गले, कि यह मैं तुझसरे आखिरी बार पूछ रहा हूं बोल कौन है तू बागना चाहता है मर्द तेरी हटी पसली तोड़ दूंगा बोल यह बोलेगा कैसे हुजूर आपने तो इसका गला दबा के रखा हुआ है कि यह बुर्दी प्यूँ कर दोड़ सुट्ट्ट्ट्र्ण कर साथ कर दोड़ टूराबं में होगा हुआ है कर दोड़ आपनिया कर दोड़ुआ है झाभ! झावा! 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 कर दो कर दो duas O हुए याा हुए हुए में बंड़ी अबस्ट रखे तोल गूलाइब अबस् बटॉस्ट कर दोलाइब ताग कर दोलान वह जज रखे शोलाइब थॉस्टार प्रश कर लên कर दोलाइब है कर दो करे दो करें कि अईखूर। लगता है यह जखम किसी एक्सिजिटन से नहीं बलकि पुलिस की गोली से हुआ है ठहरिये आपको शायद मेरी बात बुरी लगी या आप मुझे अपने बारे में नहीं बताना चाहते हैं इसलिए यहां से जाना चाहते हैं घबराये नहीं मैं किसी सरकारी भी भाग से सुमन नहीं रखती मैं सरफ एक डॉक्टर हूँ सुनिये इस वक्त आपको एक सुचार बुखार है ऐसी हालत में आपका बाहर जाना ठेक नहीं है आरम किजी आप कि आपको जरूरत नहीं तो लाइट और टेवी बंद कर दीजिए रात जोरदार बारिश के वज़े से लाइट चली गई थी अब आगी है दीदी दीदी अरे वो आयू यह सुनिता दीदी का घर है न आप कौन है ओ, दीदी के महमान है कौन से लाके के रहने वाले है आप पंजाब के है, UP के है, MP के है, CP के है यह खाली, P के अरे, यह क्या बोलते हैं ही नहीं तीदी ने बात करने को मना किया है क्या थेरो मैं अभी पुछती हूं देदी अरे ये कॉन साब है इनसे मेरा ईंटर्डक्षिन तो करवा हो रह यह मेरे वो ओ मंगेतर हैं अरे वाह तब तो यह मेरे जीजा जी हुए फिर तो मैं इने खुद ही अपना इंटरेक्शन देती हूँ मेरा नम रजनी है मैं दीदी के परवस में रहती हूँ बड़ी खुशी आपसे मिलके डेंडॉंग डेंडॉंग जीजा ची की बाह में पट्टी कैसी रात आप दोनों में जगड़ा हुआ था क्या नहीं नहीं कल रात मोटर बैक में आ रहे थी न एक्सिडेंट हो गया था एक्सिडेंट अरे बबाबा बड़े तक्दीर वाले हैं आप जो लोग एक्सिडेंट करते हैं खून करते हैं धाके दलते हैं मुझे इंसे मिलने बड़ा मजाता है वैसे आपके कोई हड़ी वड़ी तूटी क्या हाथ की है पैर की रजनी गुस्ता क्यों होती हो दिदी जिन्दे की एक्सिडेंस से भरपूर होनी चाहिए जनन देना खुद एक एक्सिडेंट शादी दूसरा एक्सिडेंट ने यहां वो डॉक्तर में खटकट है ना उन्होंने यह लेटर दिया है वो आज आस्पिटल नहीं आएंगी ठेक तर्चा मैं चलती हूं बाई जीजा जी डिंग डॉंग डिंग डॉंग ये लड़की कौन है डॉक्टर अरे यह क्या जीजा जी तो तुमारे मंगे तर है फ अच्छा तो जीजा जी मजाग भी करते हैं मुझे मजागी लोग से मजाग करें में बड़ा मजा आता है मैं माज से पुछकर अभी वापस आती हूँ फिर जीजा जी से बैठकर खूब मजाग करूंगी अच्छा बाई दिदी से यू बुरा मत मानियेगा मैं कुछ कहना चाहती थी वो कुछ और समझ बैठी और मैंने जान बुछकर उसे टोका भी नहीं 24 गंटे दुनिया भर की जासुसी नावलें पढ़ती रहती है अगर मैं तुम्हें अपने रिष्टेदार बताती तो वो कभी नहीं मानती है सवाल पर सवाल करके दिमाग चाट जाती है मगर है प्यारी बच्ची मुझे देर हो रही है मैं हास्पिटल जा रही है अगर भूक लगे तो वो सूप पे लेना और आदा गंटे के बाद दो गोलियां खा लेना पेन किलिंग के लिए और अंदे से बंद करके सो जाना आरम से मैं शाम तक आजाओंगी सर्थ हमने चपपचपच छान मारा लेकिन उसका कहीं पता नहीं चला कितने शर्म की बात है वो अकेला तुम समों की पिटाई करके चला गया और तुम लोग इतने सारे होने के बावजूद उसे पकड़ नहीं सके लेकिन हमें किसी भी हालत में उसे पकड़ना है जिन्दा सर एक आइडिया है बोलो बिलासपूर में एक जोहरी के हां चोड़ी हुई थी तो हमने एक चुत्रकार से उस चोर की तस्वीर बनवाकर उसे ग्रफतार किया था अगर उसी तरह इसकी भी तस्वीर बनवाकर you are under arrest कर दो कर दो अरे ये क्या पसीने से तरबतर हो गया बुखार उतर गया आप तो शाम को आने वाली थी इतने जल्दी कैसे आ गई है पता नहीं आज काम में मन नहीं लग रहा था और पेशन्स पी कम थे इसलिए चलिए आई है हाई जीजा जी जीजा जी मैं तुम्हाई टैंपस के लिए न नौविल पड़ी है कहां से पड़ी होगी कली तो मार्केट में चपकर आई है ये बड़ी उट पटांग से लही है और इसके दूसरे चैप्टर में रवी और आधा दूरों बातरूम में एक दूसरी कमर में हाथ दालके बॉल्ड रूम डांस करते हैं और उसके बाद तो हनीवन मन ने कहा जाएंगे और कितने दिरों के लिए जाएंगे रजनी कितनी बगबग करती है बच्ची आ इतनी बाते नहीं करते हैं बुरा लगता है गये काम से मां और भाईया भी यही कहते है तु बच्ची है छोड़ो जी जा जी ये लीजिए आप कल तक इसे खतम कर मैं चलती हूँ तब तक दिदी आफ दोरों भी रवी और राधा की तरह दिंग डॉंग डिंग डॉंग रजनी क्या कर रही है ओफो भविशे के बारे में सोच रही हूं मां जवानी का खजान है है रॉमैंस का जमाना है जवानी का खजान है रॉमैंस का जमाना है यार का दिदार कर लो मेरी सनर, यार की उमर है और यार का मौसम, रुमेंस, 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 हुआ रुमेंस, हुआम आर, आर, जवन, है मेरी जवान ने जो आग लगाए तो आपको ठंदा कैसे करेंगे पैठेंगे तेरी दुल्पों की छाओं में छोलो को ठंदा ऐसे करेंगे मेरी जवान जो आग लगाए तो आपको ठंदा कैसे करेंगे पैठेंगे तेरी दुल्पों की छाओं में छोलो को ठंदा ऐसे करेंगे यार का दिदार कई, यार का दिदार कई, ऐ मेरी सनम, क्यार की उमर है और क्यार का मखम, रोमेंस, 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 जवानी का खजान है, रोमेंस का जमन है, झाल कर दो जितना मैं देखू, उत्रा ही तरसू, प्यास मजर की कैसे बुझेगी तुमको पिलाओगी प्यार का अंगी, प्यास तुमादी ऐसे बुझेगी यार का दिदार कल, यार का दिदार कल में सनम, यार की उमर है और डार का मौखम रोमेंस, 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 रोमेंस कि गुद मॉर्निंग सर गुद मॉर्निंग क्या बात है उस मुझलिम की तस्वीर अखवार में छापने के लिए दी सी ना वो छाप गई है यह देखिए कि अध्युद मॉर्निंग को कि अध्युद मॉर्निंग करने लगी ती और नहीं तो क्या अच्छा वने जान बजगे तुम खाकी वर्दी वाले होते ही ऐसे हो बस चोबिस घंटे मुझरिमों की पीछे भागते रहते हो मगर यह नहीं जानते कि दुझया में प्यार नाम की भी कोई चीज है, लेकिन यह सब बाते तुमसे क्रचे क्रचे में क्या फाइदा हॉए zone ने ये ये फोटो किसकी है तुम नहीं जानती इसे ऐसा कौन सा अदमी जिसे मैं नहीं जानती बताऊ ना वया आदोश बेटा खाना खालो जानते हो आज मैंने तुम दोनों की मन पसंद चीज बनाई है काश्मीरी पुलाओ सुनिये जी मैं आपके लिए कुछ कपड़े लाई हूं पहले आप ये बताईए कि मैं आपके इन आसानों का बदला कैसे चुकाऊंगा तो फिर मैं आपके ये तोफा कबूल कर चुपाऊ मत मैं वो तस्वेर पहले ही देख चुकी हूं आप कौन हैं पोलिस आपका पीछा क्यों कर रही है आप चोर हैं या कातिल हैं मैंने ये सब अब तक कुछ नहीं पूचा मैं इस मकान में अकेली रहने वाली और अज़त जिसका कोई नहीं है उसने तुम्हें सहरा दिया पनाह दी इसकी वज़ा जानते हो क्यों तुम जंद अगया हो सकता है शायद जिसकी अपनी जिन्दगी को रहन की च्छाओं ना मिली हो उसे दूसरों पर रहम आ जाता है आप मेरे लिए अंजाने हैं फिर भी मैंने आप पर विश्वास किया अगर आपको मुझे पर विश्वास है तो बताएए आप कौन है ये सब क्या है अगर नहीं बताना चाहते हैं तो मजबूर नहीं करूंगी सिर्फ अफसोस रहेगा जिन्दगी भर कि मैंने एक खुनी एक गातिल एक मुझरिम को अपने घर में पनाह देकर जुम किया है ये मेरे बहुत बड़ी भूलती ठेरिये आपने मुझे मौत के मूर सो बचाया मुझे नहीं जिंदगी ती नहीं तो शायद गोली का जहर मेरे शेरी में फैल जाता और मैं जिन्दा न बच्टा मैं आपका और आपकी मेरवानियों का पमान नहीं करना चाहता मैं आपको अपने बारे में सब कुछ बता दूँगा मैं भी कभी आपकी तरह शेरी विंसान था शेर से दस मिल की दूरी पर रामनगर गाउं में मेरा घर था शेर के कॉलेज में मैं बी ए फाइनल में बढ़ रहा था कि करना चाल खामन था मैं इनल और उपक्र था जढ़ बदानोahu कर दो से खुआ है औाय हुआ हुआ हुआ! कुमल मदूर चतुर चपल तेरा हरंग सरवां सुन्दरी कुमल मदूर चतुर चपल तेरा हरंग सरवां सुन्दरी सरगती लोक से आये तुई लिये तू भी आ कुमल मदुर चतुर चपल तेरा हखंग सरवाल सुन्गरे असर चतुर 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 और के बांद कर चतुर तन्तिरा मन्दिरं मन्तिरा सुन्दरं हर बनर तुझ पे है जीवनम्यावनम् नन तेरा मन्दिरं मन्तिरा सुन्दरं हर बनर तुझ पे है जीवनम्यावनम् नेनको दिल से, प्रानको प्राण से, तू मिला कुमल मदुर चतुर चपल तेरा हंग सरवाल सुन्दरे प्राण से, प्राण से, प्राण से, प्राण से, तू मिला प्राण से, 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 प् कोमल मदूर चतुर चपल तेरह रंग सरवा सुन्दरी सरगती लोग से आई तेरी लिये तू भी आ कोमल मदूर चतुर चपल तेरह रंग सरवा सुन्दरी गुड मॉनिंग सार ओ आओ आओ सुन्दरी एक्जाम तो खत्म होगा है अब क्या रादार चुट्टियां इसलिए गाउं जाओंगा सर जाने से पहले आपका अशिरवद लेने आया हूं बेटा सूरज एक प्रिंसिपल एक उस्ताज होने के नाते मेरी तमन्ना है कि मेरे विद्यार्थी देश की सेवा करें देश की तरक्की में उसका हाथ बटाएं तुम इस कॉलेज के बेहतरी स्टूडेंट हो मैं चाहता हूं कि तुम आईएस का एक्जाम पास करके आईएस आफिसर बनो और देश की खूब सेवा करो आपका आशिरवाद रहा तो ज़रूर बनूंगा सर देश की सेवा ज़रू करूंगा अल दी बेस्ट थैंकि वरी बच्ता थैंकियू हाई अरे तुम कब आई जब प्रिंस्पल साहिब तुम्हारी तारिफे करके तुम्हें आत्मान की बुलंदियों पर बिठा रहे थे मैं गरीब उसी वक्ताई सुनिये कल के होने वाले आये साहाब इतनी उंचाई पर जाकर आप हम नीचे वालों को कहीं बूलतों नहीं जाएंगे डॉंट बिसली अरे बाबा सिली विली की बात नहीं उपर वालों को नीचे वाले जरा कम दिखाई देते हैं इसलिए अभी से तुम्हारी दिल में अपनी जगा पर्में कर रहे हूं चलो गाउन चलते हैं जी नहीं मैं बेकार हूं मैं कार में नहीं जाओंगा तो क्या शेहर से गाउन तक पैदल चलोगे क्यों ट्रेन में जाओंगा भई ट्रेन में हां टिकेट बुकर लिया है क्या और नहीं तो क्या यह देखो बता बता अरे यह क्या कर रही हो टिकेट फार दिया अरे टिकेट सुरिज, एक शवल पुछू बिल्कुल नहीं, इम त्यानों के सवालों के जवाब देते देते ठक गया हूँ, अब किसी भी सवाल का जवाब देने की मेरे भेजे में ताकत नहीं है, ठीके बबा, मन जवाब दो, लो, कोई भी एक उंगली पकड़ो, जी नहीं, पहले उंगल अरे, गारी क्यों रोग दी, क्या हुआ, तुमने मेरी उंगली क्यों नहीं पकड़ी, अच्छा बाबा, लाओ, पकड़ता हूँ, ये लो, माई गाड, क्या हुआ, जो मैंने सुझा था वही हुआ, क्या, तुम साथ मुझ कलेक्टर बन जाओगे, जहत पेरे की, अगर तु अंगली में अंखुटी पेना दूना, तो, तुम्हें तुम्हारी पत्नी बचाओगी, अगर मैं तुम्हारी इस अंगली में अंगुठी पेना दूँगा, तो तुम्हारा बाप, मेरे गले में फासी का फंदा पेना देगा, क्यों, तुम्हें क्या लगता है, वह हमारी श देखा हमको देखकर ओलग शर्माकर भाक है शर्माकर नहीं घबराकर इस माशे को जानती हो यह है रगू इस गाउं का मुंसिफ अपनी पहली बीवी का खुन कर चुका है और हर रोज एक नई लड़की से इश लड़ाता फिता है रगू याने सुनन जी का बेटा जी यहां आ बन्सिलाल जी क्या बात है आप कुछ यह परेशान नदर आ रहे हैं आगाउं में शांती है ना वह गाउं में जब तो धीना मस्ती नहों कुछ गडबर नहों कोई मेरे पैलों में सब्रागड़ के रोव ना रहो तो मुझसे खाना अजम नहीं होता है ऐसे लगता है जैसे पेट में शैतान खुदकुशी कर रहा है यहां वो तो है आपके होते हुए शांती हो तो ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा सहलाब आया है फिर भी जमीन सूखी है और संसाठ बहालपूर के लोग हमेशा याद रहेगा बताओ क्यों इसलिए कि वहां खेती बाली के लिए सरक इतिहास लिखने के लिए दुनिया में जनम लिया है मगर आज कर उस इतिहास की लिखाई कुछ बंसी होती जा रहे है आप फिकर मत कीजिए बंसिलाल जी ऊपर वाला कोई नो कोई मौका इतिहास लिखने का जरूर भेजेगा है कमाल हो गया बंसिलाल जी नमस्ते अरे हम तुम्हारी आखे फोड़ देंगे अरे हजूर मैं जो निजारा देख्या रहो ना दूम मरने कोछी चाता है तमीन में कर जाने कोछी चाता है यार गाउं के मुंसिफ हो क्यों काने आजाम की तरह लागाई मुझे कर रहो अरे शर्मा जी हमने सोचा था बंसी लाल जी की बेटी शहर से डिगरी लेकर आएगी आज जानते क्या राई है क्या अपने साथ डामाद लेकर आई है क्या बखवास करता है अरे हजूर मैं बिल्कुल ठीक बख रहा हूं वो कोई गढ़वड करके नहीं है अपने साथ डामाद लाई है रगू ज्यादा बखवास करेगा अपने अपने अगों से दिखाए उसके गले में बहाएं डाल की शीटी बजाते हुए काड़ी चला रहे है प्रीटी आप इम्तियान कैसे हुए अच्छे हुए मुझे बड़ी फिकर लगे रही थी तीरी कि तुक्र इम्तियान देकर पास होगी फिर मैं कब तेरा ब्याद करूंगा तुझे तेरे घर रवाना करूंगा फिर को धंग लड़का भी नहीं मिलता था बड़ी तलाश के लड़का मिला है सूरज के बारे में तरह क्या ख्याले सूरज है वह तो बहुत अच्छा रड़का पिताजी और चलाक और होश्यार भी है होश्यारी और चलाकी तो पुझे मत कॉलिज में उसके टकर का कोई स्टूडेंट ही नहीं हर सब्जिक में फरस्ट लेकिन एक चीज लाल अपनी इकलोथी बेटी के लिए कोई धंका लड़का भी नहीं दून सकाया गरीब के कले मान दिया उसको मेरा तो इतिहास ही खराब हो जाएगा आप गलत सोंजरे ही पिताजी लोग उल्टा आपकी तारीफ करेंगे कि बंसिला सिर्फ डॉलत से ही अमीर नहीं बलकि द मैं अब ही जाकर उसे एक खुशकबरी सुनाती हूँ और उसे कान से पकड़ के लाती हूँ हाँ कान मान से मैं पकड़ूंगा बलकि कान उखाड भी लूँगा यह यह क्या है यह मेरी और सूरज की तस्वीर है कॉलेज के फंक्शन में खिचवाई थी मैं मेरिका बनी थी औ तो विकारियों से भी ज्यादा गरीब है तौरे जूत एक तरफ और इसके पूरे घर की जवार्णे कि धिवाभग 1 एक तरफ और ऐसे ब्रोटी नियुदती तो एक तरफ मेरे मरने के बात भूं बहुंऑ सकता है यह प्यार नहीं बच्पना है बेवकूफी हिमाकत है गुड़े गुड़ियों का खेल है और इस खेल के लिए अपनी शान शौकत इज़त मान मर्यादा को खाक में नहीं मिला सकता है आपकी इज़त आपका रुद्बा मेरे और सुरज के बीच में आया तो मैं इसे रिवॉल्वर बंदूख हर दिसम की हत्यार का लाइसंस लेकर रख लिया है मुझे मालूम नहीं था कि मेरे हत्यार तुम्हारी वज़े से इस्तिमार करने पड़ जाएंगे इसका मतलब आप सुरज की जान लेने की धंके ने रहें ना बेटी ना तंकी तो बुजदिल दिय जो कहता हूं वो करके दिखाता हूं फिर मेरी बात भी सुन लीजी आप मुझे मेरी शादी के दिन सूरज का कटा हुआ सर तुफे में देंगे और मैं उसी मन्नख में आपको अपनी लाश तूफे में देखे मैas कि का तूफा अच्छा होगा बाप का या बेटी का यह मेरे खुम से मेरे ये अत्यास लिखने के चकर में है अच्छा मैने भी तेरा इत्यास नबदल दिया तो मैं भी तेरा बाप नहीं मालिक आपने मुझे बोलाया हाँ क्यों ये श्पाल तुम तो उधार लेकर ड़कार तक नहीं ले रहे हो मेरा उधार याद है या नहीं बिलकुल याद है मालिक मैं बहुत जल्द आपके 40 सार रुपे चुका दूगा कि मैं भाद जल्द बहुँा जल्द बहुत देर हो गई मैं अगर लेकर तुम हारा बहुत जल्द अभी तक नहीं हे था सब्सेलाल की महरबानी नहीं हमने तुम्हे करदा इसलिए था के तुम्हारा कीनसर जैसी झाप बीमारी से बच-बात और तुम्हारी बेटी सदा सुहागन रहे जी हाँ, मैं आपका यह अहसान कभी नहीं भुला सकूँगा नहीं अश्पाल, तुम अहसान भुला चुके हो पर अब तुमने अहसान के बदले अहसान फरामोशी शुरू कर दिये जी जाँ, आज पता चला के तुम्हारे घर में तुम्हारे खून से एक ऐसे कीड़े ने जनम लिया है जो रहता तो गटर में है, मगर घर मैलों के चट पर बनाने की सोच रहा है किसकी बाते कर रहे हैं आप तुम्हारा बेटा, वो मेरी बेटी की जूदियां उठाने के लायक नहीं है हराम खौर मेरी बेटी से इश्क कर रहा है उसे अपने प्यार के चकर में फंसा लिया है तो इसमें, मैं क्या कर सकता हूँ मालिक तुम, तुम जाकर अपने घटिया बेटे को सलीम और अनार कली की काहनी सुनाओ उसे काओ कि जिस तर अकबर बाश्या ने अनार कली को जिन्दा कबर में गड़वा दिया था यह बंसीलाल उसको जिन्दा खेत में गड़वा कर उपर से ट्रेक्टर फिरवा देगा याद रखना उसे काओ कि जिस तर अकबर बाश्या ने अनार कली को जिन्दा कबर में गड़वा दिया था यह बंसीलाल उसको जिन्दा खेट में गड़वा कर ऊपर जे ट्रेक्टर फिरवा देगा याद रखना पिता जी क्या हुआ पिता जी कुछी नहीं बेटा पैर पर पथर गिर गिर गया था पिता जी आप सुबह से काफी परशान नजर आ रहे हैं क्या दिदी की फिकर लगी आपको नहीं बेटा नहीं तो क्या आप मेरी चिंता कर रहे हैं मेरी चिंता मत किजी पिता जी मेरे इमत्यान बहुत अच्छी हुए और प्रिंसिपल साब ने आशिरवाद देकर कहा है कि सुरज एक न एक दिन तुम कलेक्टर जरूर बनोगे भगवार उनके आशिरवाद को सच सा पाया जा रहा है यह सरकारी निलाम है बोली लगाना शुरू करते हैं घरो हमारे घर को निलाम दरने कहां किसने ती आपको अगर ने कोड़ने बहले सामने खड़ा पूछ लो सुँँ ने नोटिस दिया न ख़वर की अपने पैसे और वसीले के दोर पर निलामी के काघश ल सद्दा दूसरे अंदास से ले रहे हैं सद्वोली आपने नोटिस कब लिया था किश्वाल तुम दरसल सठी आ गए हो गरीबी के कीड़ों ने तुम्हारी याददाश को चबा डाला है मैंने तुम्हें नोटिस निया था अब तुमने मालम यह क्या था किमा आपके पैसे लाइक नहीं हूं कुछ दिन मुझे समकान में रहने दीजिए जब मेरा बेटा कॉलिज से लौट आये तो फिर मेरे जमीन मेरे मकान इलाम करके अपने पैसे वसूर कर लीजेगा का था यह नहीं का था तुमने अच्छा चलिए मैं जूटा से बुढ़ा पे मेरी याददाश्ट हो गई है मैं मानता हूं लेकिन आप यह निलाम रुपा दीजिए यह जमीन च्छिंग गई तो मैं अपने बच्छों को लेकर कहा जाओ तो चुप रहे मुझे क्या माले मुझ करें जूनिक नहि기र नहीं पर रहे हैं उनका भरशिण सस्क्षारकावी यह चॉट्छ इडान मेक्ता है अपने पिता हूं की जिंद्गी का बौण शुटाने की शक्ती मेरे बाजों में हैग छले नहीं जोकी जी जी आयो पिताची आओ हम तो समझे थे कि यश्पाल की ज्यादा धडबने की खुशी में हमें स्कॉच की पाड़ी मिलेगी लेकिन बंसी लाल जी तो हमें देजी भी लागत रखा रहे हैं आरे इतना इनी रखुजी सूध पर सूध मार मार के मार मार के चार के चालीस हजार बना लिए हराम कामाल खागा की दिमाग में हरामी कीडे पड़ गए तो जीना मुश्किल हो जाएगा है अधर ना क्यों गिला करने की बात कर रहा है बंसी लाल जी मुझे कोई इत्यास वित्यास नहीं लेकिन एक आईडिया में की तरव मेरे दिमाग में उचल रहा है क्या है दुनिया की तालाब में लड़कियों को मचलिय की तरफ पकड़ने में अपने रगुजी एक नंबर के चैंपियन है तो आइडिया ये है कि क्यों ना इस सांड को सूरज की बेहन सीता के पीछे लगा दिया जाए जिन्दगी में आखरी मरतबह तुन्हें अकल बंदी की बाती है आखरी है क्या है कि विद्वा है मगर जवान है गद्रायव अफ़ल है जिसे कम खाया गया है पंसिलाल जी क्यों ने इस भलका भी टोकरी में बाद ले जली तमीनो उत्तो मेरी जाइदाद हडप करके अब मेरी बेटी की इसत लूटने का इरादा रख से हो मैं तुम लोगों को जान से माड डानूगा लेकिन ये काम हंगे से करने दूगा छोड़ दो मुझे छोड़ो जोड़ और अरे मर गाए यह तो मर गया सच मुझा मर गया बनतिन लाचिए एकामकर, शुवह इसके लाश गाओं के किसी पेड़ से लटकती नजर आनी चाहिए ताके लोग समझें से जिम्दगी सतांगा कर खुदकुशी कर लिए, चल!! तुम्हारे बाप से मुझे चालीस हजार रुपय वस्रू करने थे नीलामी से सिर्फ 20,000 रुपय वस्क्राइब बाकी के 20,000 का क्या होगा आप इनसान है या वैशी मेरे कांदे पर मेरे पिताजी की लाश रखी है और आप हिसाब मांगने आये हैं इनसान हूँ तभी तो हिसाब मांगने आया हूँ मुझे आप काख़ों की लिखाए पर वरोसा नहीं रहा तेरे बाप ने भी तिलिक की दिया था मर गया अब मैं क्या मुर्दे को जिन्दा करके पैसे बस्दूर करूंगा कर्दा चुकाओ और अर्थी आगे बढ़ाओ सीड़ा इसाब है अभी इसी वक्त हम इतना पैसा कहां से लाएंगे मेरे भाई को नौकरी मिल जाएगी हम थोड़ा थोड़ा करके आपका कर्दा उतार देंगे नौकरी नौकरी तो यह शहर करने जाएगा ना उसके बाद तुम भी एक दिन्यां से खिसक जाओगी पिर नहीं आएगा ना तुम आओगी और ने बंचिलाल जी का पैसा याएगा नहीं एक तरीका है जब तक तेरा भाई कर्दा निचुका था वो इस गाओं से बाहर निचा सकता अगर नौकरी नहीं करूंगा तो आपका कर्दा केसे चुकाऊंगा वो मैं बताता हूं तुछी गाओं में रहेगा और मैं तुझे तेरी जमीन वापिस लवटा देता हूं तुस पर खेती बा बस हो गया करीजा ठंडा निकल गई दिल की भडास अपनी बेटी का तो कुछ न बिगार सकी लेकिन सूरच का पूरा घर उचार कर रख दिया उसका मकान खेत सब नीलम कर दिया उसके बाप को सद्वे से मार दिया अब तो आपकी दिल की चाले फूट गये होंगे नहीं सारे चाले बाकी हैं तुम देखती जाओ दुनिया के इतिहास में लिखा जाएगा कि बंसी लाल से टकराने वाले का अंजाम मौत होता है अब भी तो खाली बाप मरा है बेटा और बेटी तो बाकी है ना कि अधिक अधिक वह देखो देख रहें है कैसे यह दोनों भाई बहन जान तोड मैनद करके अपना खेत जोत रहें आप तो मईडिंग हां करें थे कि यह क्या खेती करेगा पढ़ा लिखा है खेती करना इसके बस की बात नहीं यह तो बस से कही जादा करें आप अगर यह यह मैनत करता रहा तो बहुत जल्द आपका करदा उतार देगा और आप मूँ देखते रह जाएंगे और मैं तेरा मूँ तो दूद मूँद मर गया शर्मा मर गया गला गिला करके आते हैं गिला गला पजामा नहीं पजामा हुआ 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 है हुआ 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 है बाल सभाव हाथ कररें मौँ को अगरा को यह ने मालू है कि वह फासल होगा आपका करदा चुका देंगा और तुझे हैं नहीं मालू पासल नहीं ilo है कि कि हीामा इसे मालू मालूम मॉधे हैक व इस पैसा तरह बाप देगा सूरज लो इन कहनों को बेच कर तुम्हारे खेट के लिए बीच करें लो तुम्हारी सारी मुस्पतों का कारण मैं हूँ मेरे वज़े से तुम्हें ये दुख सहने पड़ रहे हैं तुम से किसने का के मैं मुसीवत में हूँ तुखी हूँ नहीं कहने से क्या होता है, मैं सब चानती हूँ, मेरे पिता तुमसे हमारे प्यार का बदला ले रहे हैं लेने दो, बदला लेने का मुकाबला कैसे किया जाता मैं अची तरह जानता हूँ तुम्हें यह नहीं आना चीहीता प्रती, जाओ, घर वापस लोट जाओ यह गहनों को स्विकार कर लो, फिर छेली जाओंगी मैं किस किसम का इंसान हूँ, तुम अच्छी तरह जानती हो, फिर भी यह गहने लेकर तुम मेरी मदद करने आई हो और मैं किस किसम के लग यह तुम भी अच्छी तरह जानते हो, फिर भी इंकर कर रहे हो, फ्लीज, रख लो प्रिदी तुम इन गहनों को नहीं छोड़ कर जा रही है, बलके हमारे बीज जो संबंध है, उसे तोड़ कर जा रही हो हमारा संबंध, इन गहनों से बहुत किम्ति है, ले जाव इने अरिया यह मेरे सुहा की आखरी निशानी है, जिससे तुम्हारी जीजाजी ने अग्री को सक्षी रखते हुए मेरे गले में बांधा था, अब मौत तो उन्हें लेकर चली गए, साथ में मेरे माम का सिंदूर भी मिटा गई, सिरफ यह मंगर सुत्र छोड़ गई, ताकि यह हमारे तकलिफों में काम आज सके, भाया, इसे पेश तो, अब यह भंगर सुत्र एक विद्वा के किसी काम का नहीं, बेश तो भाया हाई, अरे तुम, बाप के बंगले में मकमली कारिन पर चलने वाले पैर, इस पत्थ्रिली जमीन पर क्या कर रहे हैं, क्या करें, मजबूरी है, जब भावरे को फूल से प्यार हो, तो कांटों की परवा नहीं करता, ये फूल और कांटों की कहानी, तुमारे पिता जी को पता चल गई, तो दोनों हातों से अपना सर पिट लेंगे, आरे पीट लेने दो, दूसरों का सर पीटने वालों को कभे-कभे अपना सर भी पीट लेना चाहिए, चलो, मुझ खोलो, मेरी पिता ने तुमारे जीवन में काफी जहर बोला है मैं उसके बदले में तुम्हारों मीठा करने आए हूँ लो यह खाकर चाहें उनसे नफ्रत ना घटाओ अगर मुसे प्यार तो बढ़ाओ तुम्हारी प्यार के बिना मेरी सिंद्ध की सहर बनकर रहेगे प्यार कर लेने दीजिए बनते हैं यह सूरत के साथ कौन बाते कर रहा है का अपके चश्मे का नंबर खराब हो गया है अब दूर भी लगा के देखा कीजिए बाते कर रहा है कर रही है को यह आपकी बेटी यह नहीं वालू है हाई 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 उसके हाथों की बने मिटाई की खुश्मू याद कर रही और वह तो क्या क्या हो रहा होगा अरे मैं अंदा कलेजाची के सारी मिठाई अंदर से निकल लूँगा आपके इतिहास का गला काट डालेंगे देखिये बंसी जी आप ज्यादा रोकने की कोशिश करेंगे तो उनकी जिद बलती जाएगी वसे कुश्वी कहिए इमान की बात तो यह है कि वो साला है मर्द पड़ा लेका होने पर भी हल जोत लिया आज बीज वो रहा है कल पौदे उगा लेगा परसों आपका करदा चुका देगा और तरसों आपकी बेटी को लेके चंपत हो जाएगा जगा पक्वास करेंगा तो में तिन बीवी को ठाला हूंगा ले जाई है तीन साल से उसको आप ले जाएगा चला रख उसे मिलकर नहीं अदाश शूरू करते हैं अब कर दोस्ते क्या आज आपके यह बहुत बहुत कर रहे हैं अब के बहुत क्या रहे हैं शीचू बोलिए तो आप तो अची तरह से जानती है कि मैं इस गाउं के कानून और इसाब कर रखवाला हूं इसलिए मेरा इंदाब तो ये कहता है कि आप पर ये विज्वापन अच्छा नहीं लगता है, शोबा नहीं देता है इसलिए मैं ये देखिए आपके लिए सुभागिन का जोडा नाया हूँ, इसे पहलीजिए और मेरे साथ हमेशा मेशा के लिए गाटवाते है अबे शर्मा के बच्चे साले मैंने तुझे कितनी बार कहा है कि जगा देखकर हाथ बढ़ाया कर, जिस दिन मेरा हाथ बढ़ गया तो साले गिला हो जाए भाई साथ, नमस्ते नमस्ते, आप कब आए? काफी देर हो गई तब तो आपे मेरी सब बाता सुलने होगी, भाई साथ मेरी बातों को गलत मत समझना, मैं वाके ही आपकी विद्वा भेहन सीता जी से शादी करना चाहता अरा मजादे, क्या वोला? उन्हें गाउं के मुन्सी को मारा? फिर मारा? मेरी भेहन को साड़ी पहनाएगा यवे कमीने, ये साड़ी अब मैं तुझे पेनाओंगा मुझे? चल उतार कपड़े मैं कपड़े उतार हूँ? अभे कपड़े उतार ने तो तेरी गर्दों को तेरी धर्ट उतार दूँगा आँ उतार दूँखिए तो तेरी गर्दन उतार दूँगा अभे मनसिफ की आलाद, इस हालत में सिधा गाउं की तरुप भाग, पीछे मुड कर नहीं देखना पीछे मुड कर देखा तो मैं तेरी गर्दन उतार दूँगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर भाग रही है अब कर दो नहीं कि तुने मेरी घर मोजगोदी में किसी ओरत को अदमाशी के लिए बुला लिया है कैसे बाते कर रहे हैं आप बंसी लाल जी अगर बुलाओंगा भी तो इतनी भयानक लंबी चोड़ी पहाद जैसे औरत को मुझे गीला थोड़ी होना है मुझे ने मालूम कौन है अगर तुआ तुसरे बगरी जैसी अगर शरीर बहुत लाजवाब है उसका मगर भाग कैसे रही है लगता है अपने खसम को छोड़के भाग रही है अरे बंसी लाल जी वह आपके के तरह भी जा रही है यह पजाने की बार-बार याद क्यों दिलवाते हैं आप खड़ा रहे अरे कर गया में गीला अब कर देवी जी अपने माबाप से लड़कर आई हो यह खसम से जगड़ा कर लिया है फिकर मत करो तुम्हें यह से कोई नहीं ले जा सकता है मैं इस गाओं का बेहताज बादशाहूं वह गाओं का मुंसिफ है रगू अरे वो तो मेरे जूतों के तलवे चाटता है मेरी आखों को ठंड़क पहुंचाओ अपना चांसा मुखड़ा तो दिखाओ अरे दिखाओ ना दिखाओ ना इस तो कहीं रगू की जुल्दा भें तो नहीं तो नहीं तो नहीं मैं रगोई हूँ हूँ फिर इसाड़ी ए कि गलत धंदा तो नहीं चुरू कर दिया है अरे जब यह सब तुम्हारी से लागल दीजा है मेरी हाँ तुमने मुझे साट को उसी रही के पास बेजाता ना तो सराम जादे सूरज ले मुझे साट को राण बुलाती है मुझे कील अब ही कर दिया है अब है दर गयो गिर गया क्या फाइदा खेत की जमीन पर तो गिरते हो लेकिन मेरी दिल की जमीन पर कभी ने गिरते हैं हम जैसे गेरे हुए आत्र ठोकर खाकर जमीन पर गिरते हैं या नजरों से गिरते हैं, दिल पर गिरने लाइक नहीं है देखो, तुम ये दिल जलाने वाली बाते करके, मेरे तिल मत दुखाया करो प्रिदी, मैं तुम्हें किस तरह समझाओं, मेरी हर खुशी तुम्हारे पिता की नजरों में कांटे की तरह चुपती है और मैं तुम्हें किस जुबान से समझाओं कि मैं जिन्दा सिर्फ तुम्हारे लिए हूँ, अपने पिता के लिए नहीं मेरी खुशी के लिए तुम कुछ भी कर सकती हो जरूर कहके तो देखो तो फिर जहां तुम्हारी पिता चाहते हैं महां तुम शादी कर लो और किसी बड़े घराने की बहु बनकर आराम की जिंदगी गुजारो हो यही मेरी सबसे बड़ी खुशी है अगर मुझे पता होता कि आज तुम इतने सड़े हुए मूड में हो तो मैं यहां कभी ने आती ठीक है मैं जाती हूं पिर कभी ने आओगी कर देखो दोने साम कैसे लड़ रहे हैं कि वह लड़नी रहे फिर बलके तुम्हारी भाशे में यू कहना पड़ेगा के साइड़े हुए मूड में नहीं है तुम्हारी तरह प्रेम करने के मूड में हैं कि अश्याइव कि अश्याइव कि अश्याइव कि लड़ेव कि अश्याइव कर दो कर दो चांदनी चांदनी रापी सनम नहीं प्रिमियो कुझ अनसिकम चांदनी रापी सनम नहीं प्रिमियो कुझ अनसिकम आओ जी भर के प्यार करो कोई देखे तो देखने दो चानदी चानदी रातिय सनम नहीं प्रेमियों को जन्नत से कम आजी भई के प्यार करो कोई दिखे तो दिखने लो आजा रे आजा रे आजा आजा रे आजा रे आजाओ जिनमें जान है जिनमें दिल है उन सब के अंदर है प्यार जिनमें जान है जिनमें दिल है उन सब के अंदर है प्यार हम क्या तुम क्या प्यार में धूबा तारा ही ये संसा चांदनी राती सनु नहीं प्रिमियो को जनत से तुम आओ जी भरके त्यार करो कोई देखे तो देखने दो आजा आजा हो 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 हाँ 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 एयवाँ चांदन्स हम लोगाँ कर दो कर दो करती हैं धर्षी, धर्षी के फीरे जंदा तेरे मिलन की चाह में घूमें मेरा प्रान पतंगा चांदनी रात ये सनम नहीं प्रेमियों को जन्नत से कम आजी भर के प्यार करो, कोई देखे तो दिखने दो आजा, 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 ओो कि अब्सक्राइब कि अधिन वाद दर्शन दिये मनने के या बंजी लाल साथा टेम होता नहीं है टेम अगए टेम मिले तो पेड़गट वादता हूं और टेम मिले जंगली जानवरों को पकड़ा जिता हूं भाई यह तो टेम टेम की बात है अब दुनिया में दो ही तो लाल है एक बंसी लाल दूसरे सुदर्शन लाल क्यों जी मना है मुझा भी और सुदर्शन ची को खास ख़बर ख़बर हैं बंसी लाल कि जंगल का बहुत ब करें वैसे जैसे हमेशा चुकता करते हैं आयो बंसी लाल एक तो मन्ने की चोटी सी जेब गरम कर दो और दूसरा मन्ने को कुछ ताजा घुवाटी फल खिला दो वो टेम हो गया है लिए जहां तक आपकी चोटी जेब का तालुक है वो तो मैं गरम कर दूंगा फलवल खिला कर दो खिला इंका का में कर में लोग तूंगा खिला सका लंगा ईंका कर दोटी जहां है वो टूम्हल को खिला सब्झावश थट खिला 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 kitty है सूरज रुप जाओ, सूरज रुप जाओ, सूरज यह तुम क्या करे हो, यह तो फागलपन है नहीं पीती, मैं अपनी बेवसी का गला गोंट रहा था अगर यही बहुतुरी तुमने मेरे पीता के सामने दिखाए होती तो आप तक मैं तुम्हारी पत्नी बच्चुकी होती है तुम्हारे बात के सामने बहादुरी दिखाने के लिए मुझे हाथ में खंजर उठाना होगा वो मैं कपका उठा चुका होता लेकिन हर बार मेरी विद्वा भेन की मजबूरिये मेरा रास्ता रोक लेती है मेरे सिवाई संसार में उसका कोई नहीं यह खयाल मेरे हाथ से खंजर छीनकर भैंक देता के मेरे बाद मेरी दीदी का क्या होगा जिस वासना बरी निगाह से लोग मेरी बहन को देखते है अगर मैं जेल चला गया तो वो उनकी वास्ता का शिकार बनकर रह जाएगी अगर ऐसा है तो अकल से कम लो अपने मेहनत और चाला की से उगाए हुए फल दुबरा हाजिर करो शर्मा तुम्हारे फल थोड़के शहर के बाजर में बेचने गया है हाला अरे बंसिलाली को क्या जवाब दूगा फिर गेला कर गया तो सुनिया है सीता सीता तो आरे यह खूब सुरुत पहर मेरे घर की चोगन चम काने आये है आप मुसे शादी करेंगे शादी है सीता तो मेरे क्यों मजब ऊळा रहे हूँ क्या एक बार साधी पहराने के बाद मैं टुम्हेरा अजी मैं सच कह रही हूँ आप मुसे शादी करेंगे हूँ तब तुम्हारे साथ शादी करने लिए तो मैं खूद acquaint 노 गारं है तुम्हारा धृजित नहीं उसे मालूम है नहीं पड़ेगा और जब तक उसे मालूम पड़ेगा तब तक तो हमारी शादी भी हो चुकी होगी और आप मेरे पती भी बन चुके होगी फिर वो अपनी बेहन के सुहाग पर कभी हाथ नहीं उठाएगा ये तो बल्कुल ठीक है तो पर आओ अए रोको रोको आए सुरच भीया अपनी दिदी की शादी में नहीं गये दिदी की शादी क्या करें हम अरे सच कह रहा हूं वो अपना मुंसीव रगू है ना उसके साथ हो रही है अब तक तो फेरे भी लग चुके होंगे और वो ससुराल की चली गई होगी क्यों तुलो में तुल्यम अंडर सोक शागरात चाव में झाला के अ धुतरी मेंगो हाँ चलिया हदूर, हदूर अंदर जाईए और मेरी जगांपे जाकर सुखागराद बदाईए और पर आकर सुबह बदाईए कि मज़ा आया कि मैं आप के हो गया आपके दर्शन के लिए पेचैन हो रहे है अज़रा अज़रा इस्टाक्षर मरतीजें नो खामागा वक्त हो जाएका तो दुलन आपका हिंतार करेगा लाँ दुलन इज़र भी करेगा मेज़े शुबरात्री आय कौन है आप आज के रात भारेगा पती क्या बकवास करते हूं आज ही मनने भकवास करने नहीं भारे के साथ स्वागराथ बलाने आप चोड़ो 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 रगो आप आप चोड़ो आप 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 अपनी पत्नी को पराहे मर्ज के हाथ सोपने वाले दलाल तुम जैसे शरीर पेशने वाले को जीने का कोई राग नहीं आप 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 देख उसको उड़ा, उड़ा, चल पॉभा एकते हैं उड़ा दिदी, दिदी दिदी तुमने क्या किया? मुझे माफ कर दो भया मैं तुम्हारे जिन्दगी में बहुत बड़ा बोज बढ़ गय थी नहीं उस बोज को हलका करने के लिए मैंने मैंने उस पापी रोगु से शादी कर ली दिदी और उसके घर में बंद नी बंद गई दिदी लेकिन मैं धोका का गई मेरे भाई बोलो पाप से भी जदा पापी निकले अपने बंदे के लिए वो लोगों ने मुझे फारुस आपी से क्या हाले कर दिया बिदी नेे ग मीन वहा झाल झाल अगर्खर्ब गाजर्ण हाओंध। झाल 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 आप लोगों को एक बात कहना चाहता हूं जो आप लोगों में से किसी को मालुक नहीं है आप लोगों का कलेजा फटाएगा आप जानते हैं कि यह रामजादा खुदकर्ज है यह अपने विद्वा सगी बेहन का सोदा करना चाहता था उसे बेज कर उसके पैसों पर एश करना चाहता था तुरी प्रचाहरी सीता रोते रोते मेरे पास आई अपने दुख बरी कहानी सुनाने लगी और पिर मैं भी रोपड़ा इसे इस पापी से मजाने के लिए मैंने इस शादी गर ली लेकिन इस अरामी से इस हरामी से यह नहीं देखा गया बड़े कुटे से पागल कुटे की तरह यहां पर आया और मुझे पुरी तरह बारने लगा और फिर इसको वी लिले अपनी देवी जैजी भैल और तेरी धरम बत्ती को श्यात बाता है अरे कुटो आज तो मैं मजबूर हूँ अपनी इस पापी जुबान से जीवर के जूड़ गर लो तो मैं जूड़ी जुबान को जट से उखार कर निगाल दूंगा बास रगू बास बास रोना बंद कर सीने वे पत्त रख ले तेरा घर तो बसने से पहले उजड़ गया दोस् लाव लव लव अलिक है अब हूँ अब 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 लुड़ो अब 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 तर्मा जी पुलीज को खबर कर दी अब लेकिन पुलीज के आने से पहले हम इसको सदा देंगे इसके बाल मुंड़ा कर इसका मुवर कर दूंद काला करके सुगजे पर उल्टा बिटाकर सारे गाउं में फिराएंगे ताके गाउवालों के इबरत मिले कि कोई भी आदमी अपने बैंके इजट का सवदा न करे उसके पाक दामान को उसके खून से सुर्ख न करे तेजा जी हां नेचे कर रहे जब अब तक घमर नहीं टूट करता तरह जाहर बात है बेन का सवदा करने वाला गाउं के रिवाजों का क्या मान रखेगा ठीक है मैं तेरा इलाज करता हूं कि अब है कि अब है और इस तरह मैं मां से बच कर भाग निकला उनसे बदला लेने के लिए मेरा एसास बर्चियों की तरह सुबश शाम मेरे सीने में चुपता रहता है किसी पल मुझे चैन नहीं लेने देता सुनित अची अब आप ही बताईए क्या मैं खुनी हूँ कातिल हूँ मुझरिम हूँ गुनेगार हूँ नहीं बिलकुल नहीं पातिल मुझरिम गुनेगार तो वो है क्योंकि मैं उन लोगों का चित्र जानती हूँ आप हाँ तुम्हारी तरह मेरे भी दिल में बदले का जहर भरा हुआ है मैं एक अकेली अवरत हूँ इसलिए उनका कुछ नहीं बिगार सकी मेरा बस चलता तो मैं कपका उन तीनों को मौत के घाट उतार दीती आप कैसे जानती उन्हें रगु की पहली पत्नी मेरी बड़ी देहस में पाए हुए सारे रुपियों को आयाशी और शराब में उड़ा कर वो मेरी दीदी से और पैसा मांगने लगा पहले मेरी दीदी बात चालती रही आखिर जब तंग आकर उसने साफ इंकार कर दिया तो रगु ने मेरी दीदी का खून कर दिया और बंसिलाल के साथ मिलकर ये ख़बर पहला दी कि उसका दिमाग ठेक नहीं था उसने अपने आप खुदकर्शी कर लिए उस दिन से मैं उन जालिमों से बदला लेने के लिए मौका ढून रही हूँ आज भगवान ने आपके रूप में खुद आकर मेरे दिल में भड़कती हुई ज्वाला को ठंडी करने का रास्ता बना दिया है मेरी आज तक की जमाकी हुई कमाई, मेरा इंफ्रेंस, मेरा वसीला, मैं हर तरह से आपके साथ हूँ बस आप वहाँ जाकर उन भेडियों का ऐसा सबक सिखाए कि इस इलाके के लोग रहती दुनिया तक उस सबक को याद रखे वा, क्या चिकन बनाता हुई मैंने तो बहुत खा लिया, मुझे नीद आ रही है, मैं जा रहा हूँ सोने, बाबाई जीजा जी, जीजा जी की फोड़रा कैसे आई भाया, तु इसको जानती है, अफकोस, वो जो मेरी प्यारी-प्यारी, मीटी-मीटी चो दीदी है न, सुनिता दीदी, यह उन्हे का मंगे तर है, उन क्या ही रहता ही है यू मीटी उसे डॉक्टर सुनीता, येस, ओ मैं गाड, चिराक तले अंधे रहा, किपवाइड, हलो, मैं दनेश बोल रहा हूँ, जैस मुझरिम के हम सुभा शाम तलाश कर रहा है, वो मेरे पडोस में ही छुपा बैठा है, तुम फॉरन पुलीस फोर्स लेकर, डॉक्टर स अने सुनीता के मकान को चार हो तरफ से घेर दो, कुझर फास ना, मैं पहुशे तूए है, यह कुझर ना, है, कॉम जुदुदुदू जुदुदू, जुदूतु, इनुदू, जुदू, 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 से बेकर, गठादू, अन फूस रहा हुआ अपने आप को पुलिस के हवाले कर दो अगर तुमने भागने के कोशिश के तो तुम्हें गौली मार दी जाएगे फॉलॉव मे दॉक्टर सुनीता ये सुरज कहा है सुरज तो आस्मान पर है आस्मान के सूरज को तो हम जमीन पर नहीं ला सकते हैं लेकिन जमीन के इस सूरज को आस्मान तक जरूर पहुचा सकते हैं डॉक्टर सुनीता आप अच्छी तर जानती हैं, हम आपसे क्या पूछना चाह रहे हैं? ओ, सूरज बाबू के बारे में? वो तो चले गया है आइसी, कब? सुबह आठ बजे अच्छा, ठीक है इनके घर की तलाशी दो, चलो एक मिनट, आपके पास तलाशी का वारंट है? देखे देवी जी, मेरे पास सुबूत भी है और वारंटी आप कहें तो फॉरंद पेश करूँ आपको, हाँ? इस आल रहे हैं अच्छा, साफ, साफ उपर पलंग रहा है क्या बोल रहा है इडियोट? मैं अपने नोव बच्चों के कसम खाके कहता हूँ, पलंग रहा है आप खुद जाके उपर देख लीजी आप चंपक लाल तू की भूल रहा है, चल साथा साफ यह देखिए, पलंग रहा है चलो उठाब इडियोट, हाथ उठाइन को नहीं बोल रहा हूँ, पलंग उठाओ हाई भईया, आप तो मैं का कर रही हो, मेरे पहुंशने सब मैं अपने किताब लेने आई थी यह देखो, भागो पूट आया इसी को तो डूंड रही थी शाट मैं सच कह रही हूँ, भाईया आप, शाट अप डॉक्टर सुनीता, आपको मेरे साथ प्लिस स्टेशन आना पड़ेगा अपने का या तो डॉक्टर स्टेशन आपको मेरे साथ अपको मेरे निवर्ट्टी हो जाती यह तो बोला आनन्द आ गया बयाई आए यहाई आपको पंसी लाल कहा है अब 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 मर गया, खो गया, मतलब गया हो गया सीधी तरह बता वरना गर्दन मुरोड कर यहीं जमीन में गाड़ दूंगा वो तो शहर गया है जाकर उन कमीनों से कह दे कि सूरज की किरने मौत बनकर उनका पीछा कर रही है अब वो अपनी जिंदेगी के दिन नहीं घडियां किनी शुरू कर दे सुनीता देवी आप एक डॉक्टर हैं सोसाइटी में आपकी इज़त है और आपने एक मुझरिम को एक भागे वा कैदी को अपने घर में पना दी मुझे कैसा मालम हो सकता है कि वो मुझरिम है या भागा हुआ कैदी युमीन्ठु से आपको बिलकुल पता नहीं था जी बिलकुल नहीं क्योंकि मैं उसे जानती तक नहीं बगायर जान पहचान के आप एक गयर मर्द के साथ एक कमरे में रही मेरा मतलब एक घर में रही है आप एक बात और भूल रहे हैं A.S.P. साब मैं सरफ एक कमरे में रही नहीं बलकि मैंने उसके बदन को छुआ भी है एक डॉक्टर की हैसियत डॉक्टर सुनीता आप ये कहना चाहती है कि सूरद ने दो दिन आपके घर में सिर्फ एक मरीज की हैसियत से गुजारे है फेस्पी साहब हाथ में छुरा लिए एक जवान लड़की आपके सामने आये तो आप क्या करेंगे हम उसे ग्रफतार कर और गिरफतारी के बाद उस जवान लड़की को अपनी कैद में आप प्रैदी की हैसित से रखेंगे या किसी और हैसित से रखेंगे डॉक्टर सुनीता मैं पुलीस आफसर हूं अपना फर्ज निभाना बहुत अच्छी तरह जानता हूं मैं भी एक डॉक्टर हूं मैं भी अब कहा है वो डॉक्टरी की डिग्री लेने के बाद से आज तक मैंने हजारों मरीजों का इलाज किया मगर घर जाने वाले मरीजों का हड्रस कभी नहीं पूछा मैड़म आपको जरूरत से जादा ही स्मार्ट बन रही है सूरज आपके घर में दो दिनों तक रहा और इसके बावजूद आपने उससे कोई सवाल नहीं किया मैंने कब कहा कि मैंने कोई सवाल नहीं किये बहुत सारे सवाल किये तबियत कैसी है जखम कैसा है भूक लगती है की नहीं नेंद आती है या नहीं मैं आपसे डॉक्टरी सवालों के बारे में नहीं पूछ रहा हूं और सवा ठीक है आप जा सकती है साली सर्वा आप पुली स्टेशन में क्या कर रही है खड़े-खड़े कि सूर्ज दो दिनों तक डॉक्टर सुनीटा के घर में था और इस बात के डॉक्टर सुनीटा ने किया आप फिकर मत कीजिए बंसी साब हम पूरी कोशिश करना है कैसे कैसे फिकर न करें सरकार हमारी जान के लाले पड़े हुए मैं तो कहता हूं जल्दी कीजिए तो हमारे शराद का खाना पक जाएगा और शर्मां अरे मुझ पर काबू रख शर्मा मर गया शर्मा अरे हुजूर कैसे काबू रख खुश जबान पर हमारी मौत के घोड़े बे काबू छूटे हुए है लोग बुरे वक्त में श्री गणेश को याद करते हैं हमने एस पी श्री दिनेश को याद किया है यह पाप के गर्मी फेल कि आनेवाले सूरज को हथकरडी लगा कर देंगे हमें पें पूरा विश्वास है हम चलें जी हाँ हाज आज आईए हाँ चली बंचला जी आईए है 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 कराओ लोगया Gisem अंदर के साए, कि क्या करने चाल नहीं, चाल दो क्या भी झी नहीं नमुस्ते कि तेरी नमस्ते को मैं गाली से भी गंदा शब समझती हूं देखो साली जी तुम अचीन तरह से जानती हो कि साली आदि घर वाली होती है अब मैं तुम्हें खड़े-खड़े पूरी घर वाली बना देता है लेकि मुझे मुझे मौकाय नहीं दिया है ना अब मैं तुम्हारे पुराने जीजा जी की हैसे सी ये पूछना चाहता हूं कि सूरज कहा है मुझे नहीं मालूम डॉक्टरानी साहवा आपने आज तक सिर्फ अस्पताल में औरतों के बच्चे निकाले हैं मगर हम इतने कुट्टे के बच्चे हैं कि हमने मैदानों में खेतों में औरतों के बच्चे निकालकर रखती हैं शर्मा जी इस डॉक्टरानी को बताना कि हम इसके सिवा और क्या क्या कर सकते हैं हाँ देवी जी बले जलील है यह लोग्स दुनिया भर के कमीने बदमाश लुच्चे लफंगे पापियों का रस निकालकर दो आदमियों को पिला दो तो वो कैसे बन जाएंगे ऐसे हैं यह दूनों अगर आपको अपनी जान प्यारी है तो बता दो सूरज कहा है मुझे अपनी जान प्यारी नहीं है मगर तुम्हारी जान हमें प्यारी है ना इज्जत के साथ साथ यह सूरत इतनी बिगाड़ देंगे कि दुनिया को कोई मू दिखाने के काबिल नहीं रोगी न शरीर की और ना आत्मा की इसलिए बताव सूरज कहा है कि यहीं है क्या है डर बन कर तुम्हारी दिलों में बैठा है देखा कैसे घेट कमा रहा है हम कितनी गं बीरता से पूछ रहे और कितनी स्श के काब दे चिपकली मैं इसकी गंबीरता च्छाह में निकलता हूं यह जगा है देवताओं को चैलेंज करने वाला शैतान अगर ब्रह्मा कहें कि उसका लिखा कोई नहीं मिटा सकता तो यह पांच मिनिट में उसका लिखा मिटा देता है और जान ले लेता है आज तक 20 खून कर चुका है और पुलीस को आज तक पतानी चला कि वो लाशे इनसानों की थी या कुछ लेवेट जानवरों की थी मैं मर जाओंगे लेकिन नहीं बताओंगी देखो साली जी मैं कितना कुट्टे का बच्चा हूं तुम अच्छी तरह से जाती मैंने सारे गाम वालों को विश्वास दिलाया था कि तुम्हारी बेहन ने खुद कुछी किये लेकिन हकीकत तो यह है कि उसे जहर देकर मैं नहीं वाला पकड़ेगा है मैं जानती हूं जलील तो बिर्जाली जी इस जलील को और जलील बने पर क्यो मजबूर करती है मैं तुम लोगों से बदला लेने के लिए जिंदगी का हर्स जहर पी जाओंगी हर आग पर चलने के लिए तयार हूं तुमने जोटी गवाईयों से जो अपने पाप छुपाए हैं उसका भांडा जब तक मैं नहीं फोड़ूंगी तुम हें और तुम्हारे इस बंसलाल को जब तक घसित करा दालत तक नहीं ले जाओंगी मैं चैन के साथ किसे की सथ resolve कि तुम लोगों क ऐसे नहीं छोड़ूंगी समझे है बंसलाल जी इसके भाशन से खाया हुआ राशन बाहरा रहा है इसका मूबन करवाओ और जग्डा से कहकर कुछ काम करवाओ इसका जग्डा हाँ ये गुडिया तुम्हारे हवाले जरा खेले उससे हुआ है शोरी तो छूरी से ज्यादा तेज !!" चूरी की धार देखकर भी तरी आंको में दर नजर रही आताatar कौई बात दखु अभी आए का सए लगता है अब छूरी की धार असर कर रही है औह बूole सूरिट का है औह पूल Immer यह क्या म०्सीब्त …- यह पहलिए उश गलव है जळसर स्कारव जर्ड जर्ड इस से कांके तुम मुसीबत में हो फरन के पार ने रूत पार की पास पुराने बंगले में पहुंचे सवनु और कुछ कहा तो धला कुट डालूगा बढा को जो सूरेज, सूरेज मैं बहुत परिशान हूँ तुम लेहरुपार के करीब पुराने बंगले पर फोरण चलियाना और सूरेज सूरेज अंदर लगाओ अपर चली जाओ अपर अनके का सूरेज सूरेज ओभाल बापके सेलेजाओ सूरेज, सूरीज सूरेज, अपरेblack बढ़ा पर्ख़ कि अ ऐर ऊड़ा ऋड़ स्थ आः अओत अओड़। इचूच के इट आपक पंप यह रभ फ ल फождनीक आपके islands अरे सुरिदा जी, सुरिदा जी, ये सब क्या हो गया? सुरज, इन जालिमों को फालसी पर लटकाने की समना दो अधोरी रह गई लेकिन बतकिसमत ही ये, कि मेरा ये खून हो गया सुरिदा जी? सुरिदा जी, सुरिदा जी तुम यहां से चले, फहरं चले जाओ नहीं तब मेरा खूं करके इल्जाम तुम्हारे सरीज में जाला जाते लो वाँ! सुराट! सुरी देडी! सुरी देडी! सुरी देडी! पूरी चांद दीन के बाद ये साबित हो गया कि मुल्जिम सूरज ने पहली नवंबर की गात को डाक्टर सुनिता का खून किया प्रोसीक्यूशन ने इस सिलसले में गवाहों के जो बयानात पेश किये हैं उनसे ये साफ जाहिर है कि मुल्जिम सूरज और मरहूमा डाक्टर सुनिता के नाजायस तालुकात थे डाक्टर सुनिता चूंके एक मालदार औरत थी इसलिए मुल्जिम ने उन पर एक दिन अपनी ये खौाहिश भी जाहिर की कि वो इसे अपनी जाइदाद में बराबर का इस्सेदार बनाएं लेकिन यूर अनर जब डाक्टर सुनिता ने इंकार किया तो मुल्जिम ने उन्हें अपनी मक्कारी से नहरुपार के पास पुराने बंगले में बलवाया और तनहाई का करने के लिए तुम्हारा कोई लॉयर है गवाहों के बयानात और मिलने वाले सबूतों के बल पर अदालत इस फैसले पर पहुंची है कि पहली नवंबर की रात को मुल्जिम सूरज ने डॉक्टर सुनिता का खून किया लहाजा अदालत मुजरिम सूरज को इस जुर्म के ल मैं पंसिलाजी क्या वसीना चल दिया क्या वसीला चल दिया मौत ने सूरज को इस बता है अब तुम ने जे locked एले यह नाम दिया नहीं रजनी मैंने किसी का खुन नहीं किया मुझे फसाए जा रहा है मैं खुनी नहीं हूँ तो खाओ मेरी कसम तुम्हारे सर की कसम सुनिता ने मेरी जिन्दगी बचाने के लिए अपनी जान दे दे वो देवी थी देवी ही मैं भला उसका खुन कैसे कर सकता हूँ तो पिर तुम आदालत में क्यों खामुश रहे जब तुम पर खुन करने का इल्जाम लगा जा रहा था तुम चुप क्यों थे जावाब तो सुरज क्या वज़े थी वज़े जाना चाहती हो तो सुनो उस दिन जब मेरे पिता की लाश पेड़ से लटके हुई मिली तो उन्होंने मुझे ये कहकर खामुश कर दिया कि उन्होंने आत्मा तिया कर लिया मेरी दीदी को उन्होंने बहरे में से माड डाला खुन से लटपत इन्ही हाथों में उन्होंने अपनी जान दे दी उस वक में खुब चीखा चिलाया जुन के खिलाफ आवाज उठाई लेकिन मेरी फर्याद किसी ने नहीं सुनेगी ये अंधे और बहरों की दुनिया पिती यहां दौलत की पट्टी और दौलत की रूज से कानुन को अंधा और बहरा बना दिये जाता है इसलिए मैं खामुश रहा हूँ क्योंकि मैं जानता था कि मेरी आवाज कानुन की निगाह में एक गुंगे की पुका लोगी ये तुम बिल्कुल गलत सुनचे सुरज तुमारी ये खामुशी तुमारे खोनी होने का सुबूत बन जाएगी तुम तुम पांसी के तक्ते पर लगका दिये जाओगे तुम्हें तुम्हें तुम्हारी जिनकी की परवह नहीं लेकिन तुम्हें कभी हही सुचा कि तुम्हें जिद्धिर से एक और बन Airport है मेरी सिधिक्त अगर तुमने रहे तो मेरा क्या होगा मैं सिर्फ तुम्हारे लिए इन बिल्कुल नहीं करदेगा मेरे सच और तुम्हारे आंसू जच साब के कलम का फैसला नहीं बदल सकते प्रीती मुझे मालूम है फैसला मेरे खिलाफ होगा मुझे भांसी होकर रहेगी नहीं होगी सुरज, नहीं होगे हब ये प्रीती जिन्दा है मेरे वकिल सबसे बात किये है वो तुम्हारे केस रड़ेंगे, तुम्ही बचारे की पूरी खोशिश करेंगे और मैं भी तुम्हारे साथ हूं जिजा जी, सुनिता दिधी और तुम्हारे क्या संबन थे उसकी गवाई मैं अदालत में दूगी, और कहूंगी कि तुम दुरों का कोई संबन नहीं था अब तक तो मैं चुप था, लेकिन अब तुम दोनों के लिए बूलूँगा, सब कुछ सच-सच बूलूँगा कैसा हो सकते हैं अंकल? हाँ बेटी, सिर्फ पोलिस की गवाही पर ही कानून वाले फांसी की सजा दे देते हैं और कुछ केसे में बेनिफिट आफ डाउट पर रहाभी कर दिया जाता है सूरज के केस में कोई आई विटनस नहीं है उसने कोट में अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए ना तो कुछ कहा है और ना ही कोई वकील किया है इसलिए मुझे यकीन है कि हमारे मुकदमे को हाई कोट में जरूर दाखिल कर लिया जाएगा साच हाँ बेटी लेकिन सूरज को कोट में सब कुछ सच सच बताना होगा अब इसे आसान मतला दो जब मैं सूरज को रहा करवा के तुम दोनों की शादी पर आशिरवाद दूंगा तब देना मुझे धन्यवाद भाकवान करें ऐसा ही हो ऐसा ही होगा हाँ भाकवान लुशन हुआ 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 है हुआ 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 हु हाय रब्बा साओली से है मुझे प्यार मुझे प्यार मुझे प्यार सुर्या नोन दफा करो जिन्दा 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 जिन्द मेरे पडोसन कई लड़कियां कोई गोरी कोई काली तुद पर दिल आया है मेरा एक तूही दिल वाली कोई और नहीं दरकार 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 बाकियां दफा करो कोई और नहीं दरकार दरकार बाकियां दफा करो लाठों पहें तो मेरा यार मेरा यार मेरा यार सारे दफा करो साउली से है मुझे प्यार मुझे प्यार मुझे प्यार गुरियां दफा करो आस बखो यह जो, आसे खेँ लो, आसे खेँआ! गुरियों का दिल चंचल, चंचल एक जग ना ठैरा, सावली होती है वफा की देवी, जिल होता है सुनेरा जोन या का दिल चंचल चंचल एक जगना चहरा नहीं जाए ने चुछ कर दो चुनिया तुझे दिलदार, दिलदार, दक्यान दफा करो लाखों में एक मेरा यार, मेरा यार, मेरा यार, दक्यान दफा करो पॉली से है मुझे प्यार, मुझे प्यार, मुझे प्यार, गुर्यान दफा करो है रब बाँ है रब बाँ कि का ले जा रही हो पैसे यह पैसे में वकील को देने जा रही हूं किसलिए का कि वो हाई कोट में सूरज को बेगुना थाबित करके उसे आज़ाद कराद मतलब मेरे पैसों से तू मेरे लिए फांसी का फंदा खरीदना चाहती है अच्छी बात है आज के बाद तो इस घर से करके रख सकता हूं तो तुझे इस चार दिवानी बंद करके रखना कौन सी मुश्किल बात है सिर्फ थोड़ी देर के लिए पिताची कल सूरज हाई कोट ले जाए जाएगा और वहां से छुटकर सीधा यहां आएगा मुझे आपकी कैसे छुटा कर ले जाएगा और रक्षमी देवी को भी साथ ले जाएगा अरे भाई एक मुद्द हो गई बीड़ी पिये है वह तलब हो रही है बीड़ी दो ना बीड़ी? माचिस माचिस? नहीं, नहीं मानजी न अपनी तुम्ब्य आग लगाकर सारी लंका जला जित्थी कहीं ये माचिस में तुवे देदू ये व्यान जलाना डालो इसलिए मज राता हम ये लुट ये ये वीड़ी कर दो हलो सुराज भाग गया ओ मैं गाद ठीक हम आप याथ का ओ कि कि अच्छारे चोरी अच्छारे कि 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 साब रुकिया है पॉर किया था एक आदमें उसके कपड़ मुझे पहना दिये और फिद मेरे कपड़े पहन कर मेरी मोर सखे लेकर भाग गिया लेकिन हो गया खिस तरफ इस तरफ इस तरफ गया कि अइस तरो अइस आप कि अ-इस कि स्रीज़ जलाओ कर दो... बहुत भागली है, ठक गए हो गए, चलो अब थोड़ा आराम कर लो बहुत, ए को रिर को हम दोग़ा आराम कर लो झाल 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 तुम्हारा खेल अब खत्म हो गया सूरज अब तुम कहां जाओगे हुआ है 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 हलो हलो पुलिस है पार्टर हाँ दिनेश जुगरान बोल रहा हूं सूरज कनेरी के घने जंगलों में छुप गया है उसका पता लगाने के लिए पुलिस का डॉग स्कुएट भेजो पुलिस के हाथ लगें से पहले उससे हमारे हाथ लग जाना चाहिए परना बंसी बज़ जाएगी अरे तै की बंसी नहीं बज़ेगी बंसी लाल वो चाला इस बाद जंगल में छुपा हुआ है और जंगल में कितने पेड़ है पेड़ में की बंसी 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 दिए में प्राइब ऑटी में इसावाब में में आएखोर वज़ा जज़ाएगे तै की बंसी बंसी से अचले का वज़ा है और रधर ऑट्रा जाएबर अंधल का बंसीम जाना वाया हुआ है थं है ऱ्रिणर बन्हों खげल सब्सक्तरा ठाहिए जुलक झाहिए जар जब कर दो गयुपर है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है परदा हिल्गा लट्टाओ पर्दे के पीछे हैं आए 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 रहा है काहा है उल्लु का पठा गदा व्यखूफ खुद तो डर के हमें भी जागिया आपको तो सिर्फ डरा दिया मगर मुझे इस गरने अच्छा खासा भेगा दिया देख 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 उससे किस तरह फसाया जाए वो कैसे अपनी बेटी को हत्यार बनाकर उसकी शादी पक्ये करवाकर और यह खबर आपने भी क्या दिवाग पाया कड़े-गड़े प्रदाश कर सकता है लेकिन अपनी नहीं देख पाएगा वो तरपेगा अंगारों पे लोटेगा और वो तो यहां से वापस नहीं जाएगा हमारे भेला हुए जाल में फस जाएगा तर्वोटन Give लोटन कर दो हुए तर्व। हुआ Allan... हुआ भाइ कि नमस्ते श्वीजाब नमस्ते नमस्ते खारियत बंसिलाल जी खारियत अब तो मैयत का टैम आ गया है राद भर गरम रेज पर तरप्ती मश्ली की तरह गुजार कराया हूं अगर हुआ क्या अब ऐसे लोग कहते लड़की भाग गई आप कहते लड़की लापता हो गई है सच यह है कि मेरी बैटी लापता हो चुकी है इस लिए वायरलेस भैजिए अपने आदम्यों को भेजिए पलीस को भेजिए आप त्मिनान रखिए हम अपने दर्द से पूरी कोशिश कर रहे हैं कोशिश मैं नहीं जानता मुझे मेरी बेटी चाहिए और लगा क्या करेगा प्रति क्रूं में करें को बताना के मैं क्या कर सकता है मर गया शर्मा सरकार शर्मा को बताते हुसे शर्म आ रही है सलक पर भागे की चिक्षी निकालने वाले जोटिशी के तोते से पूछ लीजिए, वो भी बता देगा कि ये क्या कर सकते हैं मुझे लोग A.S.P. दिनेश जुगरान कहते हैं मेरा नाम सुनकर लोगों के होश और हवास उड़ जाते हैं तोते और जोतिश की बाद छोड़िए इसले शराफत से कह रहा हूं आप लोगों से यहां से तश्रीफ ले जाए अगर पुलीस से मदद चाहिए तो मदद मांगिए हुकुम मत कीजिए मुझे मालू में क्या करना और क्या नहीं करना है अनौ गिराट अलव यह ब्लोडी स्वाइज गड़ाइए अगर हमारा यह काम कर सकता है न वह जगा तुर मैं यह जट पर सारा जंगल चान मारेगा और उन दोनों को पकड़के आपकी कदमों में लाकर कर गड़ेगा चलो हां इसका मतलब यह हुआ कि सूरच और प्रीती दोनों जंगल में है उचे अभी जाके उनको बताना पड़ेगा अहां स्वागताम स्वागताम रगू बाबू स्वागताम तैय यहां मन्ने के पास जाँ मन्ने के शकर करे दो याई जा अरे मन्ने का यार आ है मदीरा का बंडु बस का जा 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 गूब बाबू कि अरे तो अपने बंसी लाल की छोड़ी लागे अरे हां सुधर्शन बाबू उसी की बेटी है प्रीती ये घर से भाग कर उस हरामी सूरज के पीचे जंगल में आ गए या कि भाईया इसे पकड़ना जरूर है किसी हालत में भी इसलिए मैं जग्णा और उसके साथ यू को भी अब यह तो दर्शन बाबू एक बार यह लड़की हमारे हाथ पे आ गई जा तो फिर हम दोनों मजे ले लेके बिल बिलके खाएंगे इस फलकों खड़े खुड़े है कि अवनर आर्यों टेको अडर्यों घंशन रहे हैं पूर्ट्भ लेकिन कौन रहे हैं कि अधर आ तो रही हूं चिला थे क्यों और हाई है मेरे नम रजनी है हाँ वो तो भीकर लेकर तामले का कर रही है सूरत जिजा जी यहीं कहीं जंगल में छुपे हुए है उनकी तलाश में प्रिदी दिभी यहीं आई हुई है उसके पीछे मैं अभी आ गई बेचारी की हालत मुझसे देखी नहीं गई वो जीजाजी के लिए कितना रोती थी इसलिए मैंने सोचा चाहे मुझे शेर खा जाए हाती कुछल दे मैं उन दोनों को मिला कर ही रहूंगी हरे यह क्या आप लोग ऐसे क्यूं देख रहे मैंने कुछ गलत कहा गया है नहीं रजी तुमने तो बिल्कुल ठीक कहा और तुम तो बहुत अच्छा काम कर रही हो हम सब भी तुम्हारी मदद करेंगे आप अब सब मेरे मदद करेंगे हाँ हाँ जरूर करेंगे और ऐसी मदद करेंगे कि तुम जिन्दगी वर याद रखोगी हूँ मैं कि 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 ऌई कि प्रफ अग़्ाद आगी तुमने कि उप्पकी हजाँ जेतह जरूर कि कि ऱाद भादे मलेक कि तुमने करेंगें डर्मने कि या Cambridge कि तुमने थाद़ ये Doge ूख़ज। साराश ूख़ज एंप चलम ुब ुई ुई फ। टूर ए टूर पुअ मोल मुप लाईंग एप बहन्यु थाना एफ है आप। मैं कर दो. आप। भराच! चर्द आपुड़ों आप। लुड़ा। और दोड़ोग से जाने जाले! हुआ हुआ! पुआ हुआ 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 लुल हुटक लो ज archa छुलь कर दो, कहा है वो लोग, कहा है वो लोग, बताता हूं, बताता हूं, वो लोग, फारस्ट, गसा उस्मान है सुराज, मैंने सुराज, मैं तुम्हारी साथ दो, मैं अब साथ गुझारने की काविल नहीं रहा, मैं इनसान नहीं आग बन चुका हूं, मुझसे दूर रहो, वरनए तुम भी चल जाओगी वो मेरी सिंदिगी की सबसे बड़े खुशनिसी भी होगी लेकिन इस वक्त मैं तुम्हारी मदद करने आए हूँ तुम्हें बेगुला साबित करने की कोशिश कर रहे हूँ इसलिए प्लीज प्लीज उरज अपनी मन में सुलगती हुए आपको बुचा दो और जैसा मैं कहते ह करो मौत से पहले मेरे पुरे परिवार को मार डाला उनकी चीता की आँग मेरे मन में जल रही है जब तक मैं उन्हें जला कर राख नहीं कर देता यह आँग बुचने की बजाए और बढ़ती रहेगी नहीं सुराज नहीं तुम्हें मेरी का सब तुम उनसे दूर रहोगे त पर फेरी भी चीता चला दो उसके बाद जो मन में है वो करना तुम अस्पेशल स्क्राइड के इंफॉर्म कर दो कि हम आज ही निकल रहे हैं जी सरु लेकिन मैं दोकां कहाँगी मेरे माई वो लोग पाप से भी जादा पाप ही निकले अपने पादे के लिए वो लोग ने मुझे फॉर्म कर दिया यार आप दादा खुसकर्स है यह अपनी बिद्वा सगी भेहन का तोदा करना जाता था उसे बेख कर उसके पैदोबर एच करना जाता था जाता बेख कर उस दादा था मुझे माफ कर देना प्रिती, मेरा दिल और दिमाग बदली की आग में चल रहे है पुलीस आ गई है, उनके साथ चलिजेना, इसी में तुम्हारी बलाई है प्रिती, मिस्स प्रिती, प्रिती तूराज, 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 तूराज तूराज हमें देखते ही भाग गया होगा, लेकिन हमें अच्छी तरह मालू में उसे कैसे पकड़ना है मजूद, ये सर, इनने उनके घर पहुचा दे ओके सर पार कर दो झाल झाल कि जए कि दो ओर्वें Kalim कर अधि Ton व कर दो इसल्कोम बाहे बाहे बाधी मंढब बाहे मंदब मंदब बाहे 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 मंदो मंदो जोभी चाहो जोभी बंगो जोभी चाहो जोभी बंगो जोभी मंदो अजिरू तुमारे लिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 मांगो, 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 जो भी चाहो, जो भी मांगो, हादरी हूँ, तुहारे लिए कर दिंगे यरी चाहरे लिए हूँ, हादरी हूँ. हाँगगग!! कि आचtvार शाफ हुआ अ ya a V कि आचम्ने कि अ आई टौाहा era कि यो कि इा कि बमलत कि अ कि मुझे दमारा हूं तुम बरना नहीं चाहता हूं तो तुम मरना नहीं चाहता हूं है जिन्दा रहना चाहता है अभी मेरी उम्री क्या है देखो भाइए अगर तुम्हारी महरबादी रहना तो काभी साल जिएँगा और इन सालों में कितनी औरतों की इज़त और जिंदगियों से खेलेगा नहीं सूरज भाइए मैं तुम्हारे पाफ बढ़ता हूँ मैं रजाकील करो सुरज भाइए देखो तुम्हारी वहिल की जबरदती शादी करवाने वाला उसकी बेजती और मौत का जिम्मेदार कुछ साला बंसी लाल है भाइए मैं तो उसके आतों में कटपुतली की तरह हूँ जब हो चाहता है अ देखो मैं इस कमान में ये तीर लगा कर तैयार रखूँगा तुम भागना शुरू करोगी रजनी दस तक गिनेगी जैसे ही गिंती पूरी होगी मैं कमान से तीर छोड़ता अगर तुम तीर की हद से बाहर निकल गए तो बच जाओगे वरना तीर तुमारी पीठ में घुस तुम्हारे सीने के आर पार होजो को तो तझी में बेटी बेभी तेको अपेल तीरा अस्ता शाले करता हम मेरे सिन्दकी तुम्हारे हमारे हमाले ख़ड़े-ख़ए बचालो रच लिए भूष खर्चीर जाँ सी गंडे भुज nossa चर वाल कर दो यिर जना कर दे हैं हाँ compose एंज हम फिर मांट फिर शिर खार ईए विर मां लुट फिर लुम सक्थ сов वाराश दो नहीं तो गहां कर रही देदा रहे हैं वाराश प्रीट जराश है शूरा है एस्पी साथ और सबसे कही है कि अपने हत्यार गिरा देए पॉर्न नहीं तो मैं तुम्हारी भेहन का गला का दूगा जीजाजी, ये कहा कर रहा है आपा? शूरश, आखे मत दिखाईए और जो मैं कहता हुआ कीजिए औरना मैं इस बच्ची का खून करने जे बात नहीं हूँगा बया मुझे बचालो, मुझे बचालो, बया जूरू ने रशनी, तुम्हे कुछ नहीं होगा मैं तुम्हे कुछ नहीं करूँगा, प्रीज दर नहीं बया तुम सब हत्यार खाक दो हाँ, रीचे बैठो ऐस पी साथ, अगर जरा भी हरकत की तो मैं शूट कर दूँगा रजनी, बंदू के उठाव गाड़ी में रखो जिल्दी करो, रजनी चलो थैंके रजनी, अब तुम अपने बहिया के साथ घर जाओ आप अपना ख्याल रखेगा शुक्त वह घर जिरा गाम वुड़ी में शुक्षा रखना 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 आहिए हायए क्वस्ते शुक्त आपके निज़ान तो ठीक है ना देखिए मैं जबदस्ती बेटी की शादी करवा रहा हूं के शादी की बीच वह सूरज माउट का गहन मनकर तो नहीं आ जाएगा ना आप चुप-चाप महमानों का सौगत कीजिए सौरज का सौगत करने के लिए पुलीस की पुरी फौज तयार करी है सुनो रामनगर के वास्यो एक खास एलान सुनो आज इस गाउं की गली गली में गोलिये चलेंगी गोले बारूद के धमाके होंगे सारा गाउं को रुक्षेत्र का मैदान बने वाला है इसलिए जिस जिसको अपनी जान प्यारी है वो फौरण गाउं खाली करके चला जाए वरना हराम की मौत मारा जाएगा हराम जादे उल्टा लटका कर साले इतना मारूंगा इतना मारूंगा कि सीधा होने के बाद दुनिया तरह को उल्टी नजर आएगी अ क्योंते होने घौजेंगे बड़ते की जोह तो ही दो कि अभिए प्लान उन्रीका की जाला हुए वहरी मुझे जिि मुझेगा कहीं को कि लुट ए मत अहां जोह ब्सक्राम है क्यों व्या capable ग्याओ Kate तुम आगे हाँ एस्पी साथ मुझे फासने के लिए बंसी लाल ने जाल फेलाया है मैं उस जाल का चैलेंज स्विकर करने आया हूं तो क्या इस चैलेंज के लिए तुम बे गुनाहों का खून बहा कर इस बसे बसे गाओं को श्बशार बनोना चाहते हो समशान बनाना या नहीं बनाना ये आपके हाथ में हैं अगर नहीं बनाना चाहते तो इस बंसी लाल को मेरे हवाले कर दो मैं हाब बेगुनाओं कि जिन्दगियों के हिफाज़त करने आया हूँ सूर्ज साहब जिन्दगी का जुवा खेलने रहे कि आपको ग्रफतार करने के लिए मैं बंसिलाल को आपके हवाले कर दू ये जुवा तो आपको खेलना ही पड़ेगा इस सिसाब इस जुवे के बगार कानून की हद करी और सुरज के हाथों की मुलागात होई रही सकती इसका मतलब है कि तुम कानून को ललकार है कानून कानून जो अपनी आँखों से देख नहीं सकता हो कानून कहां था आपका कानून जब गाव के इजददार गरीबों के मुहाफिज दान्विर धान्विर बंसिलाल और उसके साथियों ने मेरी बेन को शिकारी कुटों की तरह माड़ डाला मेरे बाप को यहां इसी गाव में मार कर बीच चुराय पर लड़का कर ऐलान कर दिया मैं आप से पूछता हूँ जब डॉक्टर सुनिदा ने असली मुझ्रिमों को फगड़वाने के लिए आपके कानून की मदद करना चाही तो इस जालिम ने उसे हरम कर दिया और उसका खुन मेरे नाम लिख दिया और खुद साब बचकर निकल गया कहा थे आप लोग उस वक्त अपने अंदे और बहरे कानून की तरह अपनी आखों पर पट्टिया बांदे अपने कानूं पर रूठ होते किस कौने में चुपे होत सूरत साब ये वर्दी कोई आस्मान से उतरी हुई नहीं है जिसमें करिष्प अचमतकार के तगमे लगे हुए है जो घर बैठे कुनहगारों का पता पता दे ये वर्दी भी इसी दुनिया में बनी है और इस वर्दी को पहने होते तमाम लोग इसी दुनिया की मिट्टी से पें जनमने वह इंसान हैं और इन्सान को वी कर सकता मैं मान का हू시는 तुम्हारे साथ गलत्ती हुए जात्ी हुए जुन हुए नायंसाभी हुए ऑझर यह सछे तो में दिनेश pockets राधा करता हूँ कि तुम्हें इंसाभ दिलबांगा लेकिन उससे पहले अधियार फैब दो और खुद को खानून के हवाले कर दो अरे आप सूरज मैं तुम से पुलीस ऑफसर के नाते नहीं बलके इंसान के नाते शराफत और भाईचारगी के रिश्टे से कह रहा हूँ एस्पी साथ मैंने अपने बाप अपनी बेन और एक देवी समान औरत सुनीता इन तीनों का इतना बैता हुआ खून देखा है कि उस खून के भाव में इंसानिया शराफत भाईचारा सब बह गए उनके शरीर से बहा हुआ हुआ हूँ मेरे दिमाग में चड़ गया है मेरी आखों में उतराया है और पिगलते हुए सीसे की तरह मुझे अंदर ही अंदर जला रहा है जब तक मैं इस कमीने का खून न कर दो तब तक ये पिगलता हुआ सीसा मेरे दिमाग मेरी नसनस को अंदर ही अंदर जलाता रहेगा मगर फाइदा क्या होगा तुम भी तो जिन्दा नहीं बचपाओगे तो मैं अब भी कहां जिन्दा हूँ तिनेश बाबू एक चल्स्ती फिर्ती लाश हूँ जिसके अंदर आत्मा नहीं बदले की भावना बरी हुई है बदला ले लूँगा तो ये लाश खुद बखुद हाथ के कान उनके कदों में गिर जाएगी झाल बखुद झाल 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 झाल